है किसी अधिकारी की हिम्मत? है किसी अधिकारी की हिम्मत कि वो अपनी तरफ से ये कह दे ये गलत है, ये ठीक है? आज हिंदुस्तान में एक भी अधिकारी ऐसा नहीं है जो सत्ता में बैठा हुआ कोई भी पॉलिटिशियन उसके बगैर अपने फैसले को बदल देगा।
मेरे से पैसे लेके गया, मैं मेला देखने जाना, मैं कहा जा, मैं रोक लेती।
ਮੇਰੇ ਪਾਪਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਭ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ ਕਿਤੋਂ ਵੀ।
बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा नुकसान हुआ, रोते दुनिया देखी नहीं जा रही।
मैं तो संभालने के लिए संभाल, पर ये ढूंढ रहा है अपनी माँ को। इसकी माँ, मैं तो हर कुछ बनूंगी, पर ये तो नहीं समझना मुझे माँ।
क्या वहाँ पे रेलवे क्यों नहीं बंद करी, पुलिस क्यों नहीं आई, नेता लोग क्यों नहीं खड़े हुए?
नमस्कार, बहस के नंबर वन शो ताल ठोक के में आपका स्वागत है। मैं हूं सचिन अरोड़ा। आज ताल ठोक के बड़ी बहस, बड़ी कवरेज अमृतसर हादसे पर करेंगे। पांच बजे बहस होगी कि आखिर अमृतसर में जलियांवाला बाग का दोषी कौन है, और शाम छह बजे ताल ठोक के स्पेशल एडिशन में सवाल पूछेंगे कि हादसे के लिए पंजाब सरकार जिम्मेदार है या रेलवे गुनहगार। तो तमाम मेहमानों का पैनल इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। हमारे साथ केतन गोरडिया मौजूद हैं जो कि पूर्व सदस्य रेलवे बोर्ड के हैं। चरण सिंह सापरा कांग्रेस के प्रवक्ता हमारे साथ हैं। M.S. bitta पूर्व मंत्री पंजाब हमारे साथ हैं। एस के पांधी जो कि अध्यक्ष हैं Indian railway loco pilots association के, और साथ ही साथ हमारे साथ ब्रह्म प्रकाश दुबे भी जुड़ रहे हैं। बिट्टा साहब, सियासी अनाथ हैं लोग, तभी लिए कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं। चार हफ्ते इंतजार कीजिए।
देखो, मेरा जीवन अमृतसर में गुजरा है और हमारे टाइम पे एक रामलीला होती थी या दो होती थी जब हम रामलीला पे जाते थे। मंत्री रह के भी जाते थे, उससे पहले बच्चे थे तब भी हम नीचे खड़े होके देखते थे। सवाल सबसे बड़ा ये देखो, हम अब आज के दिन मेरा ख्याल है कि ये आपने बिल्कुल सही कहा, ये मौत नहीं, ये हत्याएं हैं, ये कत्ल है। ये कत्ल हमारी राजनीतिक लोगों की गलतियों से हुआ है। ये बच्चे जो यतीम हुए हैं, हम राजनीतिक लोग इसके जिम्मेदार हैं। पॉलिटिकल पार्टियां एक दूसरे पे इल्जाम लगाने की बजाय आज इस पे सोचे, पूरा हिंदुस्तान, पूरी दुनिया देख रही है। मुझे एक दिन आप बताइए, अब पंद्रह पंद्रह रामलीला, बीस बीस रामलीला या बीस बीस रावण के पुतले साड़े जाएंगे, उस दिन के अंदर कितनी पुलिस कितना इंतजाम कर लेगी? मैं तो कहता हूं ये जो कुछ हुआ गलत हुआ। अगर कोई अलग अलग जगह पे बम भी लगा दे, क्या हम उसका मुकाबला कर सकते हैं? जब पता है कि रेलवे ट्रैक है, जब पता है कि रेलवे ट्रैक, नहीं, मेरी बात सुनिए ना।
ठीक है बेटा जी, आपका एक मिनट पूरा हुआ, जब मैं वापस आऊंगा आप अपना कमेंट पूरा कीजिएगा। नहीं ठीक है, मैं एक सेकंड, जब मैं डिबेट ओपन करूंगा फिर आप दोबारा वापस आइएगा। एक एक
देखो, मैं बिल्कुल स्पष्ट आपको कह दूं, इस मामले में अगर राजनीति होती है,
हो रही है कि नहीं हो रही है?
राजनीति हम एक दूसरे से बहस कर रहे हैं, ये इसको राजनीति कहते हैं। हम सब एक हैं, हम एक इंसान हैं, उसमें को बीजेपी वाला, को अकाली दल वाला, को मेरे जैसा कोई भी उसमें जा सकता था। सवाल सबसे बड़ा ये है, ये चार हफ्ते की जो बात है, मैं सहमत नहीं हूं। ये तो इंक्वायरी दो दिन में हो जाती। कहां से परमिशन मिली, कौन इसके जिम्मेदार थे, रेलवे जब ट्रैक था किसने इजाजत दी, किसने ये नहीं सोचा कि भीड़ होगी, जैसे चुंग साहब ने बोला कि पोस्टर लगाए गए। छोड़िए पॉलिटिकल पार्टियों की बातों को, उसमें हम ना डालें, लोग तकलीफ आएगी, लोग सुन के लोग तमाशा उड़ाएंगे। जैसे चुंग साहब ने बोला कि पोस्टर लगे थे, अरे भाई पोस्टर लगे थे जब 300 लोग या 400 या 500 थे तो 6000 या 7000 या 10000 या 20000 कहां से पहुंच गए? ये छोटी सी बात नहीं है। हम इंसानों को चाहे बम ब्लास्ट हो, चाहे गोलियां चले, चाहे जवान शहीद हो, हमने तो लोगों को बेटे बकरियां समझ लिया, मर गए तो मर गए, चले गए तो चले गए, पर उसका हल क्या है? चार हफ्ते के बाद मामला ठंडा होगा जनाब, उसके बाद फिर और सब चीजें रोज तमाशे हम देखते हैं।
हम्म
पांच दिन लगते हैं जनाब, दस दिन मुझे लगा दीजिए इंडिपेंडेंट जांच के लिए, मुझे लगा लीजिए, भगवान की कसम खा के कहता हूं, दो दिन।
हम्म और सापड़ा साहब, कैप्टन साहब को गुस्सा आ रहा था, अरे कैप्टन साहब को गुस्सा आ रहा था जब सवाल पूछा तो कह रहे मुझसे क्या पूछते, मजिस्ट्रेट जांच कर तो दी, उनसे पूछिए।
अरे मैं अरे मैं वहां रहा हूं। सवाल सवाल सबसे बड़ा यह है, अरे मैं वहां का रहने वाला हूं, किसने इजाजत दी, किसने इजाजत दी, किसने लेटर डाली, जिम्मेदार आदमी कौन थे, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का रोल क्या था?
आज उनको बचाना जो है ये पॉलिटिकलाइज हो रहा है। पूरी पंजाब सरकार राहुल गांधी के इशारे पर नवजोत सिंह सिद्धू को बचा रही है, नवजोत कौर सिद्धू को बचा रही है।
ये बड़े परे चार चार दिन का काम है जनाब, चार दिन का। एक सौ से ऊपर लोग चले गए हमारी इस दुनिया से, बच्चे यतीम हो गए, बहनों के सुहाग उजड़ गए, खून की नदियां बह गई, और हम यहां पे राजनीति कर रहे हैं।
नहीं बिट्टा जी, चार दिन की जरूरत नहीं, पहले पर्चा रजिस्टर्ड करो कत्ल का।
ब्रह्मा मुझे आयोजन समिति अब तक जिम्मेदार क्यों नहीं है? आयोजन समिति एक रामलीला के इवेंट को कैसे पॉलिटिकल रैली में कन्वर्ट कर दिया, उसी की बात यहां पर सुखबीर बादल बोल रहे थे कि मन से बोला जा रहा था कि 5000 लोग मौजूद है, रेलवे ट्रैक पर वो बैठा है, माइक पे बोला जा रहा था कि रेलवे ट्रैक पे वो बैठा है, एक नहीं पांच पांच सौ यानी 500 ट्रेन भी गुजर जाए तो इन लोगों को फर्क नहीं पड़ता। क्या है ये बिट्टा साहब?
देखो, मैं एक बात स्पष्ट कह दूं, ये रावण के पुतले जलाने, ये हमारी सब सारी पॉलिटिकल पार्टियों की बात करूंगा, ये राजनीति होगी। हम अपने अपने एरिया के एमएलए, मिनिस्टर, एमपी, हम सब उनको खुश करते हैं। जहां तक सवाल है कि छह छह ट्रेनें निकल जाएं, अगर वो बोल रहा है जिस तरीके से आप बता रहे हैं, नहीं मैं मैं वही कह रहा हूं, तो मैं आपको स्पष्ट कह दूं, जो भी आयोजक हैं वहां पे, जो भी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो, अगर उसकी कोई मदद करता है वो कातिल है।
सर वो बोल रहे हैं, हम बाकायदा सुना रहे हैं, वो दिख रहा है वो तो। हाँ हाँ
जो बेगुनाह लोग चले गए, जो हत्याएं हुई हैं, पकड़ करके पहले दो मिनट में गले से पकड़ करके मार मार के इसको जेल में बंद करे, इसको जेल में बंद करें।
सापड़ा साहब बचा रहे हैं, सापड़ा साहब बचा रहे हैं आप ना,
सवाल वो नहीं है, सवाल सपरा जी का जा, चुंग साहब का जा, रेलवे मिनिस्टर का सवाल नहीं है। रेलवे की जिम्मेदारी भी है, क्यों जिम्मेदारी नहीं है?
ये सारा सिस्टम बचा रहे हैं ना सर।
नहीं नहीं, रेलवे की जिम्मेदारी क्यों नहीं?
फिर
मैं आपसे सवाल पूछता हूं, उनको पता है कि यहां रामलीला हो रही है, उनकी इंटेलिजेंस कहां है, उनकी पुलिस कहां है, उनकी आंखें क्यों नहीं रोका?
पांडे साहब,
स्टेट वाले भी जिम्मेदार हैं, सेंटर की फोर्स भी। उसमें राजनीतिक लोग, राजनीतिक लोग एक दूसरे को बचाने की कोशिश क्यों करें?
एस के पांडे साहब, ठीक है,
सवाल सबसे बड़ा है कि बेगुनाहों का कत्ल हुआ है, उसके जिम्मेदार लोग पकड़ के उसी वक्त बंद करें, खत्म कहानी।
पर लेकिन वो आंसू देखने वाला कोई नहीं है सर, लेकिन इंसाफ कोई नहीं दिलवा रहा है यहां पर। सब खड़े हैं सिस्टम की ढाल बनके सर, सब खड़े हैं सिस्टम की ढाल बन करके।
अरे इंसाफ आज तक, अरे अरे आ, अरे आज तक, आज तक इस देश में इंसाफ मिला कहां है किसको?
एस के पांडे,
किसी को कोई इंसाफ आज तक नहीं मिला है।
एस के पांडे सर, साठ लोग मर गए और कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेगा, यहां से कुछ नहीं होगा, बता दिया खत्म।
मैं देखो, मैं देखो, चलो एक मिनट, आप मुझे भी चलो थोड़ा सा पॉलिटिक्स में मान सकते हैं।
मैं कुछ करना
ये सामने जिम्मेदार व्यक्ति, हजारों ट्रेनें इन्होंने नहीं, हजारों ट्रेनें इन्होंने अपने आप ये रेलवे बोर्ड के दफ्तर में बैठ के कि नहीं लाइन पे इन्होंने निकाली होगी।
वो खारिज कर रहे हैं,
ना मैं इनको जानता हूं ना आप इनको जानते हैं। वो क्या कह रहे हैं, मुझे एक चीज बताइए। माना वाला, मैं अमृतसर का रहने वाला हूं, मेरा जन्म वहां पे हुआ, इलेक्शन लड़ी, माना वाले से वहां से कैसे किसी ने कह दिया कि रास्ता क्लियर है? और दूसरी बात, आरपी सिंह जी ने जो बात कही मैं उनसे भी सहमत हूं। क्या आपने रेलवे से परमिशन लिया? सपरा साहब की बात भी ठीक है, उनकी भी ठीक है, अब बीच में निचोड़ तो निकालें, ये एक्सपर्ट बैठे, हम इन पे आए, ना मैं ना आप ना पॉलिटिकल पार्टियां, ये इनको बैठा दीजिए अदालत में। मैं इनको कहूंगा कि यही सच बताएंगे कि जिम्मेदार कौन है। हम किसी बात में आने को तैयार ही
उन साठ को
ये सर,
नहीं है, है?
क्या जवाब देंगे, उन साठ, साठ की फैमिलीज को क्या जवाब देंगे?
ये ये मैं बताता हूँ सर,
नहीं देखो, ऐसा है, ऐस, ऐसा मे, मेरी बात सुनिए।
यही, यही सिर्फ हम ये फैक्ट जवाब देंगे, साठ की फैमिली को कोई तो जवाब देगा सर।
ये देंगे
हजारों बहनों के सुहाग बंबों से भी जनाब उजड़ते हुए देखे, आज भी देखता हूं। जो जवाब हम पॉलिटिशियन पहले देते हैं वो आगे दे देंगे।
यहाँ पर।
पहले भी बेवकूफ बनाते थे, अब भी बेवकूफ बना देंगे। हमारा तो काम ही यही है। मैं तो रोज तमाशे ये देखता हूं, बुरा ना मानिए, मैं किसी को बुरा नहीं कह रहा हूं, मेरी जिंदगी का ये, मेरी जिंदगी का ये अनुभव है। तो मेरी एक बात सुनो, कौन सी कार्रवाई और कौन सी जांच? बड़े शहीद होते देखे, बड़े हादसे देखे, इंक्वायरी करने वाले कौन होते हैं? मेरा एक इंडिपेंडेंट सवाल, आजाद विचारधारा पे सवाल है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट है तो उसके मुताबिक चलना पड़ेगा, अगर स्टेट गवर्नमेंट है तो उसके अधिकारियों को उनके मुताबिक चलना पड़ेगा। है किसी अधिकारी की हिम्मत, है किसी अधिकारी की हिम्मत कि वो अपनी तरफ से ये कह दे ये गलत है, ये ठीक है? आज हिंदुस्तान में एक भी अधिकारी ऐसा नहीं है जो सत्ता में बैठा हुआ कोई भी पॉलिटिशियन उसके बगैर अपने फैसले को बदल दे। अगर बदलेगा तो चार दिन के अंदर अंदर या तो जेल में जाना पड़ेगा या उसके ऊपर कोई सीबीआई या उनके अंदर स्टेट गवर्नमेंट कोई विजिलेंस की इंक्वायरी होगी। कौन सी बात करते हैं जनाब, इतने साल हो गए देश को आजाद हुए, इंक्वायरी इंक्वायरी इंक्वायरी।
तो लास्ट लास्ट कमेंट, क्योंकि वक्त मेरे पास इतना ही है, लास्ट कमेंट ये कह दिया जाए ना कि इन सत्तर को किसी, इन साठ को किसी ने नहीं मारा, किसी ने नहीं मारा ना सर।
एक बात, एक बात जनाब, जा, नहीं मेरी बात तो सुनिए ना, आखिरी एक ही सवाल। लाल बहादुर शास्त्री, सरदार पटेल तक इस भारत आजाद था, इंसाफ मिलता था। उसके बाद राजनीति गुलामी में जिए हैं और राजनीति गुलामी में हम जीते रहेंगे।
बेहद शर्म की बात है, बेहद शर्म की बात है।
इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहना चाहता।
आज साठ घर और ना जाने कितने उसके साथ लगे घर उजड़ गए और कोई इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तक लेने को तैयार नहीं है।
मेरी हाथ जोड़ के निवेदन को बुरा ना मनाए।